नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। फ्रेंड्स, आज इस छोटे सी वीडियो में एक काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, जिसका मेन टॉपिक है प्रॉब्लम एंड सॉल्यूशन, यानी समस्या और समाधान। समस्या और समाधान फ्रेंड्स किसी भी चीज़ से हो सकती है। हो सकता है आपके amplifier में कोई प्रॉब्लम हो तो उसका सॉल्यूशन हमारा माइंड ढूंढेगा उसका। और प्रॉब्लम हमारे amplifier, woofer या घर के इलेक्ट्रॉनिक सामान के साथ साथ हमारी लाइफ में भी हो सकती है। और लाइफ में जो प्रॉब्लम आती है वो अलग-अलग एज ग्रुप में अलग-अलग टाइप की प्रॉब्लम आती है। जैसे कि अगर कोई बच्चा 10 से 15 साल का है तो उसकी प्रॉब्लम अलग होती है। हो सकता है उसको अपना एग्ज़ाम की तैयारी में प्रॉब्लम हो रही हो, पढ़ाई में प्रॉब्लम हो रही हो। और जो बच्चा 20 से 25 साल का है उस एज ग्रुप की प्रॉब्लम अलग हो सकती है। और यदि कोई 40 प्लस है, फिर 40 प्लस एज का है तो उसकी प्रॉब्लम हो सकता है ये हो कि उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, उसका पेट निकल गया है बहुत ज़्यादा और वो अपने वेट को और जो बाहर निकला हुआ पेट है उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ ये है फ्रेंड्स कि जो समस्या है, प्रॉब्लम है, वो ज़रूरी नहीं है कि जो हमारे साथ है वो फर्स्ट टाइम ही आई हो। हमारी एज ग्रुप के बंदे हमसे पहले भी 50 साल पहले भी जी चुके हैं, तो वो प्रॉब्लम हमसे पहले भी किसी ना किसी ने फेस की है और प्रॉब्लम होती है तो उसका सॉल्यूशन भी होता है। यानी कि इस दुनिया में सॉल्यूशंस हैं सभी प्रॉब्लम्स की जो भी हम फेस कर रहे हैं। यदि आज मैं 40 साल का हूं तो जो प्रॉब्लम मैं फेस कर रहा हूं वो ऑलरेडी कोई फेस कर चुका है, उनकी समस्याओं का समाधान निकाल चुका है। और जब मैं 50 का होऊंगा तो उस समय मेरे को जो प्रॉब्लम आने वाली है वो प्रॉब्लम वो बंदा समझ सकता है जो अभी 50 क्रॉस करके 60 प्लस की लाइफ जी रहा है। एक प्रॉब्लम ये भी है फ्रेंड्स कि हमारा जो ये amplifier है इसके स्विच काम नहीं करते हैं। अब मेरा जो ये amplifier है इसको मैं रेगुलर यूज़ करता रहता हूँ तो मेरे इस amplifier के स्विच में प्रॉब्लम बहुत कम आती है। लेकिन यदि इस amplifier को आप बहुत कम यूज़ करते हैं, सपोज कीजिए आप मिनिमम यूज़ कर रहे हैं, अपने घर पे रखा हुआ amplifier है, तो होता क्या है धीरे धीरे टाइम के साथ साथ इसके स्विच के फंक्शन जो है काम करना बंद कर देते हैं, क्योंकि उसमें कोरोजन लग जाता है, रस्ट लग जाता है और फंक्शन काम नहीं करते हैं सभी amplifier के। क्योंकि जैसे कि ये मोड सेलेक्ट करने वाला स्विच है, यदि आप इसको काफ़ी लंबे समय तक यूज़ नहीं करोगे तो ये काम करना ही बंद कर देगा। जी हाँ फ्रेंड्स, ऐसे ही ये जो लाउडनेस का स्विच है, यदि इसको आप रेगुलर यूज़ नहीं करोगे तो ये हो सकता है काम करना बंद कर दे, बैलेंस वाला स्विच भी काम करना बंद कर दे। तो इनका कुछ ना कुछ प्रिवेंटिव करना पड़ता है। प्रिवेंटिव या तो आप अपने घर पे कर सकते हैं किसी भी क्लीनिंग एजेंट को लगा के, लुब्रिकेंट एजेंट को लगा के। मैंने अपना Woodstock का इक्विलाइजर ठीक किया था, उस समय मैंने बताया था क्लीनिंग और लुब्रिकेशन कैसे करनी है। वो वीडियो आप चाहें तो देख सकते हैं, नहीं तो आप लोकल इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे जाइए। जो लोकल इलेक्ट्रॉनिक शॉप में मैकेनिक होते हैं वो कुछ ना कुछ एक छोटी क्वांटिटी में एजेंट रखते हैं क्लीनिंग के लिए।
वो आपके amplifier के प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करने के लिए, यानी कि रेगुलर मेंटेनेंस करने के बहुत काम आएगा, जिससे कि आप अपने amplifier को अच्छे तरीके से वर्किंग कंडीशन में रख सकते हैं। एक समस्या और मैंने फील की थी, जो ये मैं समस्या और सॉल्यूशन का टॉपिक आप लोगों के साथ शेयर किया, वो मैं इसलिए शेयर किया क्योंकि फ्रेंड्स अभी सर्दियाँ बहुत हैं, सर्दियाँ बहुत हैं तो क्या होता है कि हमारे को जो mobile use करना पड़ता है वो अपने हाथों से यूज़ करना पड़ता है। यानी यानी कि जब हमारा हैंड ऐसी कंडीशन में होगा विदाउट ग्लव्स के, तभी हम यूज़ कर पाते हैं। मैं क्या खोज रहा था कि कोई ऐसा ग्लव्स खोजना है, खोज रहा था जिससे कि आगे से कटा हुआ हो और मैं उसको यूज़ कर पाऊँ अपने मोबाइल को चलाने के लिए। लेकिन फ्रेंड्स ये समस्या थी मेरे साथ, बट इसका सॉल्यूशन भी मेरे को बड़ा आसानी तरीके से मिल गया। वो क्या मिला? वो इसलिए मिला क्योंकि मैंने अपनी प्रॉब्लम शेयर करी अपने एक शॉपकीपर के पास जाके कि मुझे ये प्रॉब्लम है, तो सॉल्यूशन क्या था, ऑलरेडी अवेलेबल था। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा मोबाइल है और अभी मैं इसको ऐसे यूज़ करूँगा तो ये नहीं हो रहा है, लेकिन इसकी दो फिंगर ऐसी बनाई गई हैं कि ये हमारा एज ए फिंगर यूज़ कर रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये दो फिंगर ऐसी बनाई गई हैं कि हमारे को ग्लव्स निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक समस्या थी मेरे लिए, लेकिन सॉल्यूशन ऑलरेडी अवेलेबल था मार्केट में, सिर्फ ज़रूरत थी मेरे को बताने की, पूछने की। तो ऐसे ही आप लोगों के जीवन में भी बहुत सारी समस्याएँ होती हैं, सिर्फ और सिर्फ कमी इस बात की है कि आप लोगों को ओपन होना पड़ेगा, पूछना पड़ेगा, कहीं ना कहीं उस समस्या का समाधान ढूँढने की ज़रूरत है। सभी समस्याओं का समाधान ऑलरेडी अवेलेबल है, या तो आप गूगल कीजिए या फिर आप यूट्यूब पे सर्च कीजिए। बहुत सारी समस्याएँ ऐसी हैं जो हमको बहुत बड़ी लगती हैं, लेकिन उनका समाधान बहुत ही छोटा सा होता है और ईज़िली भी होता है। कभी-कभी हम सरप्राइज़ भी होते हैं कि इतनी छोटी सी प्रॉब्लम थी और इतने लंबे समय तक हम परेशान रहे। जैसे कि हो सकता है आप लोगों को ये पता हो कि मार्केट में ऐसे ग्लव्स आ रहे हैं जो कि मोबाइल चलाने में हमारे को मदद करते हैं। पहले क्या था, एक पेन आता था जिससे हमारा मोबाइल चलता था, मोबाइल की टच स्क्रीन चलती थी, बट अब हमारी टच स्क्रीन जो है ऐसे ग्लव्स में चल रही है। ये एक नया पॉइंट मेरे को देखने को मिला, हो सकता है आप लोगों को ऑलरेडी मालूम हो, लेकिन सिर्फ इसकी दो फिंगर ऐसी बनाई गई हैं जो हमारे को मोबाइल चलाने में मदद करती हैं, बाकी दूसरी फिंगर काम नहीं करेंगी इसमें। ये देखिए, ये फिंगर काम नहीं कर रही है, सिर्फ दो फिंगर ऐसी बनाई गई है और ये दोनों ग्लव्स में है, लेफ़्ट और राइट दोनों ही ग्लव्स में ये फिंगर इस तरीके से डिज़ाइन करी गई है। ये देखिए, मैं आपको थोड़ा सा क्लोज करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये दो फिंगर आप जो देख रहे हैं, ये देखिए, फोकस, हाँ अब अब फोकस हुआ है तो अभी शायद आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। ये दो फिंगर जो हैं ये थोड़ा सा अलग, इसमें कुछ ना कुछ आर एन डी की गई है, डिज़ाइन किया गया है जिससे कि ये ऐसे काम कर पा रही हैं, बाकी फिंगर्स में ये नहीं है। थैंक यू दोस्तों, छोटा सा वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।